फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Komal's Kitchen में। और आज हम बनाने वाले हैं ग्रेवी वाली पनीर भुर्जी, क्योंकि ये भुर्जी में इतना अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि पनीर पूरे में अच्छे से मिक्स हो जाता है, हर बाइट में इसका फ्लेवर आता है। देखिए, मैंने एक कढ़ाई रखी है गरम करने के लिए, जिसमें मैंने 2 चम्मच तेल डाला है। वो हल्का सा हीट कर गया है तो मैंने 4 प्याजों को लंबे लंबे काट के रखा है, इसे डाल देंगे और इसे हल्का गुलाबी होने तक हमें चलाते रहना है बीच बीच में। ये देखिए, हमारे जो प्याज है उनका मॉइस्चर सूख चुका है, वो हल्के से गुलाबी हो चुके हैं। अब हम इसमें 1 चम्मच जीरा डाल देंगे, खड़ा जीरा है। इसे हल्का सा हम भून लेंगे ताकि जीरे का जो फ्लेवर है वो आ जाए अच्छे से। अब हम इसमें 3-4 हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे। आप स्किप भी कर सकते हो, ये बड़ी हरी मिर्च है, है ना। ये 4 पीस मैंने डाले हैं, आप काट के 2-2 टुकड़ों में डाला है। आप स्किप भी कर सकते हैं यदि आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है। ये 4 टमाटर है जिसे मैंने लंबे लंबे काट के रखा है। अब हमें इसे भी भून लेना है थोड़ी देर के लिए। अब इसमें हम हरी मिर्च, हल्दी डाल देंगे, लाल मिर्च डाल देंगे और हमें गरम मसाला डाल देना है। और जो नमक है हमें स्वाद अनुसार डालना है, ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद हमें इसे 2 मिनट तक पकाना है। इसे ढक के नहीं पकाना है, इसे खुले में 2 मिनट तक हमें पकाना है, बीच बीच में चलाते चलाते। इसमें 1 चम्मच हम धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी हमें फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे ठंडा करके इसे ग्राइंड कर देना है। ये मैंने मिक्सी जार में सारा मसाला डाल दिया है। अब इसमें 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के हमें अच्छे से फाइन सा इसका मिक्सचर बना देना है। मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लगा है, उसमें 7-8 मेरे को काली मिर्च और 1 दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। जो मैंने ग्रेवी ग्राइंड किया था हमें उसे डाल, देखिए कितना फाइन, इसको बहुत बारीक सा ग्राइंड करना है क्योंकि इसका अच्छा सा एक टेक्सचर आ जाएगा। और इसके अंदर हमारे सारे मसाले डले हुए हैं। ये देखिए, ये मेरी 100 ग्राम है, घर की क्रीम है। आप ना हो तो आप फ्रेश क्रीम यूज़ कर सकते हैं और फ्रेश क्रीम भी नहीं हो तो इसकी जगह आप ताज़ी फ्रेश दही को यूज़ कर सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा, चलाते रहिए कंटिन्यू। क्रीम डालने के बाद 5 मिनट तक चलाते रहिए, नहीं तो क्रीम फट जाती है कई बार। ये देखिए, हमारी क्रीम अच्छे से सब्जी में मिक्स हो गई है। अब हम इसमें 1 चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। साथ साथ में ये पनीर डाल देंगे। ये मेरा 250 ग्राम पनीर है, इसे मैंने घर पे बना के रखा है। इसे हाथ से थोड़ा थोड़ा से टुकड़े करके और हमें डाल देना है।
इसे पीसेस नहीं आने चाहिए, हाथ से ही हमें इसे मैश करना है। हमारा मैश किया हुआ है, फिर भी फ्रिज में रखने के बाद फिर से थोड़ा सा वो जम जाता है, इसकी वजह से मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसे हाथ से करते हुए, और हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। और अब हमारी सब्जी का कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है और इसका इतना अच्छा फ्लेवर आ रहा है कि आप सोच नहीं सकेंगे, इतनी अच्छी खुशबू। और आप देखिए इसमें ये पनीर की सब्जी भी नहीं लग रही है, ना भुर्जी लग रही है, ये डिफरेंट स्टाइल की भुर्जी है। आप देख सकते हैं कि इसमें जब हम चम्मच से उठाएंगे तो सबके हिसाब से पनीर में सारी एक एक ग्रेवी में पनीर का फ्लेवर आएगा, क्रीम का फ्लेवर आएगा और इसका टेक्सचर बहुत अच्छा होता है और काफ़ी थिक होता है। देखिए हमारी पनीर भुर्जी ग्रेवी वाली बन के तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं ये कितना अच्छे से पनीर फैला है। वो हर बाइट में पनीर का फ्लेवर देगा ग्रेवी के साथ साथ। ये मखनी स्टाइल की ग्रेवी है, इसलिए हमें इसे चिकनी ग्रेवी बनाई है। यह सब्जी बनके हमारी तैयार हो गई है, ऑफ कर देंगे। देखिए हमारी ग्रेवी वाली पनीर भुर्जी बनके तैयार हो गई है। इसे आप अपने घर पे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस कोमल के साथ शेयर कीजिए। Komal's Kitchen को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। कमेंट करना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द नए वीडियो आप तक पहुंचा सकें।